हेलो एवरीवन, कैसे हो आप? आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर थ्री, जो कि ट्वेल्थ क्लास की फ्लेमिंगो बुक से है। चैप्टर का नाम है Deep Water और जिसके राइटर हैं William Douglas. पिछले पार्ट में हमने पढ़ा कि William Douglas ने अपने बचपन के इंसिडेंट के बारे में बताया और अब उसे पानी से डर लगने लगा। फिर डगलस ने वाईएमसीए पूल को ज्वाइन कर लिया स्विमिंग सीखने के लिए, लेकिन वहाँ पर भी उसके साथ कुछ इंसिडेंट हो जाती है। उसे एक बहुत ही अट्टा-कट्टा नौजवान युवक उसे पूल की गहराई वाले स्थान पे फेंक देता है। वह प्राय डूबने ही वाला होता है। आगे क्या होता है इस स्टोरी में, चलिए हम सेकंड पार्ट को शुरू करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सबको आज की वीडियो बहुत अच्छी लगेगी। Let us start. And then strangely, और तब अजीब ढंग से मैंने जब प्रयास किया ऊपर आने का, देर वॉज लाइट, मुझे दिखाई दिया कि मुझे रोशनी दिखाई दी। कौन कहता है? डगलस, जब उसको उस नौजवान युवक ने पानी में फेंक दिया था। I was coming out of the awful yellow water, मैं उस भयानक पानी से, मैं पीले पानी से मैं बाहर आ रहा था। At least my eyes were, my nose was almost out too, लगभग मेरी आंखें और मेरा जो नोज था वो पानी से बाहर आ गया था। Then I started down at third time, उसके बाद क्या हुआ कि तीसरी बार मैंने फिर नीचे जाना शुरू कर दिया। आई सक्ड फॉर एयर, मैंने हवा को लेने का प्रयास किया, एंड गोट वाटर, लेकिन मुझे हवा नहीं मिली, मुझे उसके स्थान पे पानी मिला। The yellowish light was going out, अब जो पीले रंग की जो रोशनी थी अब वो जा चुकी थी। देन ऑल एफर्ट्स सीज्ड, फिर मेरे सारे प्रयास रुक गए। आई रिलैक्स्ड, मैंने रिलैक्स किया। Even my legs felt limp, जबकि मेरी जो लेग्स थी वो भी लिम्प हो गई, अंगहीन हो गई। ऐसा लगा कि मानो कि उसमें वे बेजान हो गई हों। And a blackness swept over my brain, और मेरे दिमाग में एक कालापन छा गया, चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा दिखाई देने लगा। इट वाइप्ड आउट फियर, इसने मेरे भय को दूर कर दिया। It wiped out terror, जो मेरे अंदर भय था उसको दूर कर दिया। There was no one more panic, अब और कोई ज़्यादा मुझे भय नहीं था। It was quiet and peaceful, बिल्कुल शांत माहौल था। Nothing to be afraid of, और अब किसी चीज़ से भी डरने की ज़रूरत नहीं थी। This is nice, ये बहुत अच्छा था। टू बी ड्राउजी, सो जाना। टू गो टू स्लीप, सोने के लिए जाना। नो नीड टू जंप, अब कूदने की भी ज़रूरत नहीं थी। टू टायर्ड टू जंप, मैं इतना थक चुका था कि मैं और ज़्यादा जंपिंग नहीं कर सकता था। It's nice to be carried gently. To float along in space, अच्छा अच्छा होता कि मैं स्पेस पर तैरता। टेंडर आर्म्स अराउंड मी, बड़ी नाजुक नाजुक भुजाएं मेरे चारों तरफ थी। टेंडर आर्म्स लाइक मदर्स, ऐसी नाजुक ऐसी मुलायम बाजुएं थी जैसे कि मेरी माँ की हों। Now I must go to sleep, अब मुझे सो जाना चाहिए। आई क्रॉस्ड टू ओब्लिवियन, अब मैंने अपने उस भ्रम को दूर किया। And the curtain of life fell, और कर्टेन ऑफ लाइफ फेल, और जो ज़िंदगी का जो पर्दा था अब वो गिरने ही वाला था। The next I remember, अगली बार फिर मुझे याद आया। I was laying on my stomach beside the pool, अब मैं पूल के बगल में पड़ा हुआ था, अपने पेट के बल लेटा हुआ था पूल के ऊपर, वोमिटिंग, और मैं उल्टियाँ कर रहा था। The chap, वो लड़का, that through मी, जिसने मुझे उस पानी में फेंका था, वो सेइंग, वो मुझे कह रहा था, क्या कह रहा था, but I was only fooling, वो कह रहा था कि मैं तो केवल मजाक कर रहा था। समवन सेड, किसी ने कहा, ये मजाक थोड़ी था भाई। The kid nearly dead, ये बच्चा तो लगभग मरने ही वाला था, मर ही गया होता। बी ऑल राइट नाउ, अब बिल्कुल ठीक है। Let us carry him to the locker room, चलो उसको लॉकर रूम की तरफ लेके चलें। सेवरल आवर्स लेटर, कुछ घंटों के बाद, आई वॉक्ड होम, मैं वहाँ कुछ आराम करने के बाद क्लॉक रूम, लॉकर रूम में, तो मैं उसके बाद घर की तरफ गया। I was weak, मैं कमजोरी महसूस कर रहा था, एंड ट्रेमलिंग, और कांप रहा था। आई शोक एंड क्राइड, मैं हिला और चिल्लाया। When I lay on my bed, जब मैं बिस्तर पर लेटा तो मैं हिला और चिल्लाया। I couldn't eat that night, उस रात मैं बिल्कुल भी नहीं खा सका। For days a haunting fear was in my fear, कुछ दिनों तक वो पानी का जो भय था, जो मेरे साथ दुर्घटना घटी थी, इंसिडेंट हुई थी, वो मेरे दिल से नहीं जा सका। The slightest exertion upset me, थोड़ा सा भी मैं प्रयास करता वो मुझे अपसेट कर देता। Making me wobbly in the knees, और मुझे घुटनों के बल बिठा देता। And sick to my stomach, और मेरे पेट में कुछ हलचल सी होने लग जाती। I never went back to the pool. उस इंसिडेंट के बाद मैं कभी भी पूल पर नहीं गया। डगलस कहता है कि उस इंसिडेंट के बाद मैं कभी भी पूल पर दोबारा नहीं गया। I feared water, अब पानी से मुझे डर लगने लगा। I avoided it whenever I could, जहाँ कहीं भी मुझे वो दिखाई देता पानी, मैं उससे बचने का प्रयास करता, कभी भी मैं पानी के पास नहीं जाता। इतना भय उसके अंदर हो गया था कि वो पानी वाली जगह से वो टलने लगा, बचने लगा। A few later, a few years later, कुछ सालों के बाद, when I came to know, जब मुझे पता चला, the water of the cascades, cascade का जो पानी था, I wanted to get into them, मैं उस पानी में नहाना चाहता था, उस पानी में जाना चाहता था। And whenever I did, और मैंने प्रयास भी किया, whether I was wading the Tetons और bumping rivers और bathing in the warm lake of the Goat Rocks, और मैंने इन इन जगह पे Tetons, bumping river, bathing in warm lake, मैंने प्रयास किया, वहाँ पे नहाने का प्रयास किया। The terror had that had seized me in the pool, वो भय, पानी वाला भय जिसने मुझे उस पूल में जकड़ लिया था, वो मीन्स वो पूल वाली जो इंसिडेंट थी जो उसके साथ हैपनिंग हो गई थी, अब वो वुड कम बैक, वो वापस उसके माइंड में आ गई। It would take possessions of me completely, अब उस भय ने मेरे ऊपर पूर्ण रूप से अधिकार जमा लिया, मीन्स उस भय ने मेरे ऊपर शिकंजा कस लिया, मैं इतना डर गया। My legs would become paralysed, अब मेरी जो टांगे थी वो लकवाग्रस्त हो गई, मीन्स वो एकदम अंगहीन हो गई, उन्होंने काम करना बंद कर दिया। आई सी और horror would grab my heart, उस भय ने वापिस मेरे दिल को जकड़ लिया, पकड़ लिया। This handicap stayed with me, ये घटना मेरे साथ रुकी। As the years rolled by, इस तरह साल बीतते गए, ये घटना मेरे साथ घटित हुई, ये साल बीतते गए। In canoes on Maine lakes fishing for land locked salmon.
Bass fishing in New Hampshire, trout fishing on the Deschutes and Metolius in Oregon, fishing for salmons on the Columbia, at Bumping Lake in the Cascades. मतलब ये जगह जगह है, जहाँ जहाँ ये ऊपर हमने जो जिक्र किया है वो सारी जगह है, जहाँ जहाँ भी वो गया, कभी फिशिंग के लिए, मछलियाँ पकड़ने के लिए, कभी तैराकी के लिए, कभी घूमने के लिए, जब भी कभी इन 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 जगह पे गया, the haunting fear of water, जो पानी का जो भय था, फॉलोड मी, वो मेरे पीछे पीछे आया। इन इलाकों में जब भी मैं जाता तो पानी वाला डर, जो इंसिडेंट वहाँ पे घटी थी उस स्विमिंग पूल में, वाई एम सी पूल वाली, वो मेरे माइंड में आ जाती थी। और it ruined my fishing trips, और इस घटना ने तो, इस पानी के भय ने तो मेरी फिशिंग ट्रिप को बर्बाद कर दिया। Deprived deprived me of the joy of canoeing, और मुझे जो मेरी खुशी थी नौका चलाने की, उससे मुझे वंचित कर दिया। बोटिंग, किश्ती चलाने की, एंड स्विमिंग, तैराकी की, बोटिंग की, स्विमिंग की, कैनोनिंग की और फिशिंग ट्रिप्स की मेरा जो इच, मेरी जो इच्छा थी, जो मेरी, जो मेरा इंटरेस्ट था, उसको बिल्कुल बर्बाद कर दिया। क्यों? ये सारी जो चीज़ें थी वो पानी से रिलेटेड थी और वाटर का से रिलेटेड जो भय था उसके अंदर माइंड में आ जाता था, और इसलिए न तो वो अब मछलियों को पकड़ सकता था, न स्विमिंग कर सकता था, न बोटिंग कर सकता था और न ही नौका चला सकता था। I used every way I need to overcome this fear. मैंने हर प्रयास किया कि मैं कैसे अपने इस भय के ऊपर विजय प्राप्त करूं। ओवरकम, ओवरकम मीन्स विजय प्राप्त करना, victory. But it held me firmly in its grip, लेकिन इस भय ने तो मुझे पूर्ण रूप से जकड़ लिया। ये जो भय था वो तो मेरी नस नस में समा गया, पूर्ण रूप से मेरे माइंड में ये बात आ गई कि पानी में जो ही आप उतरोगे तो मैं डूब जाऊंगा। फाइनली अंत में वन अक्टूबर, एक अक्टूबर, फर्स्ट अक्टूबर को I decided to get an instructor. मैंने मन बनाया कि मैं एक इंस्ट्रक्टर को मिलूंगा जो स्विमिंग सिखाता instructor, and learn to swim, और मैं उससे तैराकी सीखूंगा। मैंने डिसाइड कर लिया। I went to a pool, मैं पूल पे गया, and practice five days a week, और दिन में पाँच दिन तक मैं बहुत प्रैक्टिस किया करता था। एन आवर ईच डे, प्रत्येक दिन एक घंटे तक, सप्ताह में पाँच दिन तक मैं खूब मेहनत किया करता था। The instructor put a belt round me, उस इंस्ट्रक्टर ने मेरे चारों तरफ एक बेल्ट बांध दी। A rope attach to the belt, और एक रस्सी बांध दी उस बेल्ट से। वेंट थ्रू ए पुली, एक पुली की तरह वो जाती थी। And ran on overhead cable, और एक ऊपर एक केबल थी।
उस केबल की सहायता से वो चलती रहती थी। He held on the end of the rope. अब वो एक हाथ से उस रस्सी के एक किनारे को पकड़ता। And we went back and forth back. इस तरह हम आते जाते आते जाते उस स्विमिंग पूल को पार करते। Back to the forth across the pool. इस तरह हम उस पुल को पार किया करते थे। आवर आफ्टर आवर, घंटे घंटे के प्रैक्टिस के बाद, डे आफ्टर डे, दिन दिन के बाद, वीक आफ्टर वीक, सप्ताह बीतते गए। On each trip across the pool a bit of the panic seized me. हर बार जितनी बार मैं उसको क्रॉस करता था उस पूल को, बस हल्का सा भय मेरे अंदर आता था। ज़्यादातर जो मेरा पानी के प्रति जो भय था वो जा चुका था। इस time the instructor relaxed his hold on the rope. प्रत्येक टाइम वो जो इंस्ट्रक्टर था, इंस्ट्रक्टर था वो क्या करता था कि वो रस्सी को ढीली छोड़ देता था। एंड I went under, और मैं नीचे चला जाता था। Some of the old terror returned. कुछ भय आया, वो पुराना पानी वाला भय मेरे अंदर वापस लौट के आया। My legs froze, मेरी टांगों ने काम करना बंद कर दिया, वो जम गई। It was three months, तीन महीने लगे before the tension began to slack. अब जो पानी के प्रति जो मेरी टेंशन थी वो स्लैक होने लगी, ढीली पड़ने लगी। मीन्स उसका जो पानी के प्रति भय था वो ख़त्म होने लगा। Then तब ही टोट मी, उसने मुझे सिखाया to put my face under water and exhale. अब उसने मुझे बताया कि कैसे मुझे पानी के अंदर अप, अपने मुंह को लेके जाना है, एक्सेल, और कैसे सांस छोड़ना है। And to raise my nose and inhale, और फिर कैसे अपने नाक को बाहर निकालना है और इनहेल और सांस लेना है। I repeated the exercise hundreds of times, सैकड़ों बार मैंने ये एक्सरसाइज की। बिट बाय बिट, थोड़ा थोड़ा करके। I shed part of panic that seized me, वो थोड़ा सा भी जो भय था मेरे अंदर। When my head went under water, जब भी मेरा सिर पानी के अंदर जाता थोड़ा सा आ जाता। Next he held me at the side of the pool, तब मुझे वो साइड दूसरी साइड में लेके गया। And had me kick with my legs, और मुझे बताया कि कैसे पैडलिंग करनी है, कैसे किक करनी है लेग से। फोर वीक्स, कई सप्ताह तक। I did just that, मैंने वैसा ही किया जैसा इंस्ट्रक्टर ने बताया। एट फर्स्ट, शुरू में my legs refuse to work, शुरू में तो मेरी जो टांग थी उन टांगों ने काम करना बंद कर दिया। शुरू में मेरी टांगों ने काम नहीं किया। बट they gradually relaxed, अब वो धीरे धीरे वो भी रिलैक्स हो गई, उन्होंने काम करना शुरू कर दिया। एंड फाइनली, अंत में I could command them, और मैं उनको आदेश देने लगा, उसी के अकॉर्डिंग मेरी जो लेग्स थी वो काम करना उन्होंने शुरू कर दिया। दस पीस बाई पीस, थोड़ा थोड़ा करके।
He built a swimmer, अब उसने मुझे एक तैराक बना दिया। And when he had perfected each piece, जब उसने हर एंगल से मुझे परफेक्ट कर दिया, हर एंगल से जब उसने मुझे परफेक्ट कर दिया, एक परफेक्ट स्विमर बना दिया, he put them together into an integrated whole, हमने एक साथ उसको पार किया। इन अप्रैल, अप्रैल में he said, उसने कहा, now you can swim, अब आप तैर सकते हो, डाइव ऑफ, डुबकी लगा सकते हो, and swim the length of the pool, और इस पूल को पार कर सकते हो, इस पूल की लेंथ को आर पार कर सकते हो, क्रेवल स्ट्रोक और स्ट्रोक भी लगा सकते हो, पैरों से किकिंग भी कर सकते हो। I did, मैंने वैसा ही किया। The instructor, instructor was finished, अब इंस्ट्रक्टर का जो काम था वो समाप्त हो गया। Means he made me a perfect swimmer, अब उसने मुझे एक परफेक्ट स्विमर बना दिया था। But I was not finished, लेकिन मैंने फिनिश नहीं किया था, अभी भी मैं और कुछ अपने आप को परखना चाहता था, जांच करना चाहता था। I still wondered, अभी भी मैं हैरान था, if I would be terror stricken when I was alone in the pool, क्या मैं जब पूल में होऊँगा तो क्या वो भय मेरे अंदर आएगा? अभी भी मैं इस बात को कंफर्म करना चाहता था। अब तो मेरे साथ एक कोच था, मेरा इंस्ट्रक्टर था, लेकिन अब यदि मैं अकेला पूल में होऊँगा तो क्या वो मेरा पुराना भय है वो वापस लौट के आएगा? I tried it, मैंने प्रयास किया। I swam the length up and down, मैंने अकेले उस स्विमिंग पूल को पार किया, उसकी गहरा, उसकी लंबाई को मैंने पार किया। Tiny vestige of the old terror, बिल्कुल हल्का सा भय आया, वुड रिटर्न, वो थोड़ा सा लौट के आया। But now I could frown, अब मैं उसको डराते हुए मैंने कहा, एंड से मैंने कहा, टू that terror, उस भय को मैंने कहा, ट्राइंग टू स्केयर मी, मुझे डराने का प्रयास मत कीजिए। Well here is to you, ये देखिए आप यहाँ पे हो, लुक देखो। And off I go to another length of the pool, ऐसा कह के मैंने उस भय के सामने एक बार फिर और उस पूल की लेंथ को मैंने पार किया। This went on until July, ऐसा जुलाई तक मैं करता रहा। But I was still not satisfied, लेकिन अभी भी मैं संतुष्ट नहीं था। I was not sure, मुझे विश्वास नहीं था, that all the terror had left, कि मेरा पूरा जो भय है वो उसने मुझे छोड़ दिया है या नहीं, अभी भी मुझे पक्का उस पर यकीन नहीं था। So I went to Lake Wentworth in New Hampshire, Hampshire में जो झील थी मैं वहाँ पे गया। Died off a dock at Triggs Island, Trigg Islands की जो टॉप थी वहाँ पर से मैंने डुबकी लगाई। And swam two miles across the lake, और दो, दो मील मैंने उस लेक को पार किया। टू स्टैम्प एक्ट आइलैंड की तरफ मैं दो किलोमीटर दो माइल्स चलता तैरता हुआ मैं गया। आई स्वैम द क्रेवल, मैं तैरा। Break stroke, breast stroke, side stroke and back stroke, means मैंने हर तैराकी की से मैंने वो दो माइल टू माइल्स पार की। उस दौरान मैंने ब्रेस्ट स्ट्रोक भी, साइड स्ट्रोक भी और बैक स्ट्रोक भी मैंने यूज की। Only once did the terror return, केवल एक बार ही वो भय फिर वापस मेरे अंदर आया। When I was in the middle of the lake, जब मैं उस झील के बिल्कुल बीच में था, वो भय एक बार फिर वापस लौट के आया। I put my face under, अब मैंने अपने चेहरे को अंदर कर लिया। पुट एंड सा, देखा, नथिंग, कुछ नहीं दिखाई दिया, बट बॉटमलेस वाटर, लेकिन जिस ऐसा पानी दिखाई दिया जिसकी बॉटम तली नहीं दिखाई, तल दिखाई नहीं दे रहा था। The old sensation return in miniature, थोड़े समय के लिए वो भय वापिस आया। आई लाफ्ड, और मैं हंसा, और सैड, और कहा, well mister terror, oh mister terror, भय, what do you think, क्या आप सोचते हो, you can do to me, क्या आप मुझे डरा सकते हो, क्या आपने ये सोचा कि आप पूरी लाइफ मेरे ऊपर ऐसे ही हावी रहोगे, अपना शिकंजा मेरे ऊपर कसते रहोगे। It fled, उसके बाद वो भाग गया। एंड I swam on, मैंने उसको पार किया। Yet I had residuals doubt, अभी भी मेरे अंदर थोड़ा सा संदेह था। एट my first opportunities, पहला मेरा जो अवसर था, आई हरीड वेस्ट, अब मैं जल्दी से वेस्ट की तरफ गया। Went up to the Teton of the Conrad Meadows, अब मैं टेटन टू कॉनरेड मीडोज की तरफ गया। Up to the Conrad Creek trail to Mead Glacier, अब मैं मेड ग्लेशियर और कॉनरेड क्रीक की तरफ गया। And camped in the high meadow by the side of the warm lake, और जो वार्म लेक थी वहाँ पर भी मैं गया। मीन्स जहाँ जहाँ पर उसको भय आता था वहाँ वहाँ पे वो गया, उसने प्रैक्टिस की और वहाँ वहाँ पर उसने तैर के देखा। द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, I strip dived into the lake, मैंने उस लेक पे डुबकी लगाई। And swam across to the other shore and back, और मैं तैरता हुआ दूसरे किनारे तक गया, एंड बैक, और वापस भी आया। Just as Dow core Corporon use to do, जैसे कि डो कोरप्रोन यूज किया करता था। आई शाउटेड विद जॉय, मैं भी खुशी से चिल्लाया। एंड गिल Gilbert Peak returned the echo. और मैं जब चिल्लाया तो जो गिलबर्ट जो पीक थी वहाँ से मेरी आवाज़ गूंजती हुई वापस आई। मैं इतना तेज चिल्लाया और वहाँ से मेरी आवाज़ गूंजती हुई वापस आई। I had conquered my fear of water, क्योंकि मैंने अपने पानी के ऊपर, उस पानी का जो भय था उसके ऊपर जीत हासिल कर ली थी। मीन्स मैं पूर्ण रूप से उस भय को दूर करने में सफल हो गया था। The experience had a deep meaning for me. ये जो एक्सपीरियंस था वो उसका मेरे लिए बहुत ही गहरा अर्थ है, उसका बहुत ही गहरा अर्थ है मेरे लिए। एज ओनली दोज, उनके लिए who have known stark terror and conquered it, जो जिनके अंदर भय होता है और उस भय के ऊपर वो विजय हासिल कर लेते हैं। इट कैन अप्रिसिएट, वो हमेशा प्रशंसा के पात्र होते हैं, उनके प्रशंसा के लायक होते हैं जिनने अपने भय के ऊपर जीत हासिल कर ली होती है। इन डेथ, मौत में देर इज पीस, मौत में भी हमेशा शांति होती है। There is terror only in the fear of death, हमेशा भय होता है सिर्फ मौत का, और कोई भय नहीं होता है। फियर ऑफ डेथ, सिर्फ मरने का भय होता है। As Roosevelt knew when he said, जैसे वेल्ट जानता था जब उसने कहा, all we have to fear is fear itself. उसने कहा था कि भय वगैरह कुछ नहीं है, ये खुद का हमारे अंदर भय होता है। Because I had experience both the sensation of dying, मैंने खुद ये अनुभव किया है, एक मरने की अवस्था को भी मैंने महसूस किया है, क्योंकि उस जो बिल्कुल मैं मरने की अवस्था में था उस स्विमिंग पूल वाले इंसिडेंट के बारे में। And the terror the fear it can produce, और उसके बाद जो भय मेरे अंदर आ गया था उससे भी मैं अच्छी तरह परिचित हूँ। The, the will to live somehow grew in intensely, यदि आदमी के अंदर जीने की इच्छा है, कोई स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन है, तो उसे कोई नहीं हरा सकता है। एट लास्ट, अंत में, आई फेल्ट रिलीज्ड, अब मैं अपने आप को बड़ा मुक्त समझने लगा, अब अपने आप को बिल्कुल स्वतंत्र समझने लगा, मेरे ऊपर कोई भी बर्डन नहीं था। Free to walk the trails and climb, अब मैं चल सकता था, अपनी स्विमिंग कर सकता था, क्लाइंब द पीक, पहाड़ियों की चोटी पर चढ़ सकता था। And brush aside fear, to brush aside fear, जो मेरे अंदर भय था उसको दूर करने के लिए। Dear students, hoping that you got this chapter in a better way. Have a nice day. Thank you very much. आशा है प्यारे बच्चों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Once again lot of thanks.